दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत ही खास है क्योंकि ये एक एक्सक्लूसिव वीडियो होने वाला है जहां पे मैं बात करने वाला हूं व्यू टेलीविजन के 2021 के टीवी सीरीज के बारे में। क्या है Specification, क्या है प्राइसिंग, इसी के साथ ही साथ जो 2021 की टीवी सीरीज है उसका नाम क्या है, सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। और ये वीडियो स्टार्ट टू एंड जरूर देखना। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, टंडा। शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. Let's get started. तो दोस्तों यहाँ पे बात करें व्यू के 2021 के टीवी सीरीज के बारे में, तो यहाँ पे इस सीरीज का नाम है vu cinema action series और इस सीरीज में आपको दो वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे, एक है 55 इंच का और दूसरा है 65 इंच का। और अब बात करते हैं यहाँ पे कि क्या Specification जिसके लिए हम सभी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो यहाँ पे बात करें डिस्प्ले और पैनल के बारे में, तो यहाँ पे वीए पैनल दिया गया है, एट बिट एफआरसी पैनल है, मतलब यहाँ पे आपको वन मिलियन से भी ज्यादा कलर देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ ही साथ डायरेक्ट एलईडी बैकलाइटिंग सोर्स के साथ आने वाली ये टीवी है, सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। और यहाँ पे इस टीवी में आपको MEMC chip भी दिया गया है, जिसके थ्रू आप जो एक्शन सीन्स होते हैं और गेमिंग करते हो जो ब्लरनेस होती है वो आपको जरा भी महसूस नहीं होगी और आपका एक्सपीरियंस बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। इसी के साथ ही व्यू, व्यू की जो अपस्केलर टेक्नोलॉजी जो सालों साल से चलती आ रही जिसका नाम है वीओडी अपस्केलर, यहाँ पे वो आपको देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ ही साथ बात करें खास फीचर के बारे में जो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर आ जाता है डिस्प्ले और पैनल के बारे में, तो यहाँ पे आपको Dolby Vision plus H D R ten का भी सपोर्ट दिया गया है इस टीवी में। और जहां तक सवाल है टीवी के ब्राइटनेस इंडेक्स और कॉन्ट्रास्ट रेशियो के बारे में, तो यहाँ पे एग्जैक्ट वैल्यू अभी तक मुझे नहीं पता चली है, जैसे भी पता चलेगी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से आप वो काउंट देख लेना। और यहाँ पे एक खास बात ब्राइटनेस इंडेक्स को लेके आती है, जहाँ पे पिक्सेलियम ग्लास टेक्नोलॉजी जो व्यू की बनाई गई टेक्नोलॉजी है, यहाँ पे ये टेक्नोलॉजी इस साल इंप्रूव होके जो ब्राइटनेस है उसको 40% तक इन्हांस करेगी, ऐसा व्यू का कहना है। और एक और खास बात होगी इस टीवी की कि यहाँ पे आपको पिक्चर कैलिब्रेटेड मोड था उसको थोड़ा सा और इन्हांस करके उसका नाम प्रो पिक्चर कैलिब्रेटेड मोड रखा गया है, जहां पे आप पिक्चर की जो सेटिंग्स है या फिर ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट है सब कुछ आप एडजस्ट कर सकते हो, कस्टमाइज कर सकते हो। ये ऑलरेडी व्यू की टीवी में था, यहाँ पे थोड़ा सा उसको और बस इंप्रूव किया गया है इस साल की टीवी में। और बात कर ले टीवी के ऑडियो आउटपुट के बारे में, तो यहाँ पे 6 जीबीएल के स्पीकर लगाए गए, 6 स्पीकर का सेटअप है और वो अटैच्ड आपको साउंड बार दे रहे हैं जिसका टोटल आउटपुट है 100 वॉट का, और उसमें से 4 मास्टर है और 2 ट्विटर है। और ये सेटअप देखिए, आपको कोई ब्रांड की टीवी याद आ रही है क्या? एक समझदार के लिए इशारा काफी है। अगर आपको मेरा इशारा समझ में आ रहा है तो अभी वीडियो पॉज करके कमेंट करना। अब यहाँ पे बात करें साउंड टेक्नोलॉजी के बारे में, तो यहाँ पे इस टीवी में डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट दिया गया है, डीटीएस वर्चुअल एक्स का भी सपोर्ट आपको देखने मिल जाएगा इस टीवी में। जहां तक सवाल है टीवी के ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो ये टीवी आती है एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ, नाइन पाई वाला वर्जन दिया गया है, दो जीबी का रैम और सोलह जीबी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है, जिसमें से जो इंटरनल स्टोरेज है वो सोलह तो खाली बोलने के लिए रहता है, यूजेबल हमें मिलता है ग्यारह जीबी के आसपास। इसी के साथ ही क्वाड कोर प्रोसेसर दिया गया इस टीवी में। और जहां तक सवाल है कंटेंट प्रोवाइडर का, तो यहाँ पे जितने भी पॉपुलर कंटेंट प्रोवाइडर आपको इस टीवी में प्री इंस्टॉल देखने मिल जाएंगे, जैसे Amazon Prime, Netflix, Hotstar, YouTube, जितने भी सब कुछ परफेक्टली चलने वाले। और जहां तक सवाल है टीवी के रिमोट कंट्रोल के बारे में, तो यहाँ पे आपको वॉइस एनेबल रिमोट मिल जाता है, जो कि सिमिलर टू है व्यू प्रीमियर और व्यू अल्ट्रा जैसा सेम है। गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट आपको देखने मिल जाएगा उस रिमोट में। और बात कर ले टीवी के कनेक्टिविटी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पे इस टीवी में आपको तीन एच डी एम आई पोर्ट और दो यूएसबी पोर्ट देखने मिल जाएंगे। वाईफाई एनेबल टीवी है, डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट देखने मिल जाएगा, ब्लूटूथ दिया गया टीवी में, और एक जितने रिक्वायर्ड पोर्ट्स होते हैं टीवी में आपको सभी के सभी इस टीवी में भी देखने मिल जाएंगे। और यहाँ पे अब आगे सवाल उठता है टीवी के डिज़ाइन के बारे में, तो डिज़ाइन आपको बेजललेस डिज़ाइन दिया गया है जो देखने में बहुत ही सुंदर लगती है टीवी। इसी के साथ ही यहाँ पे अटैच साउंड बार भी दिया गया है, जिससे जो टीवी का लुक है और भी बढ़िया हो जाता है। फैब्रिक फिनिशिंग के साथ आपको साउंड बार यहाँ पे देखने मिल जाएगा। और अब यहाँ पे सवाल उठता है क्या है इस टीवी की प्राइसिंग, जो एक इंडियन कस्टमर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। टीवी कितना ही बढ़िया हो लेकिन हम अफोर्ड कर सकते हैं कि नहीं, वो टीवी के प्राइसिंग पे ही डिपेंड होता है। तो यहाँ पे जो 50 इंच की सॉरी जो इस टीवी यहाँ पे जो 55 इंच की टीवी है उसकी प्राइसिंग रखी गई है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। और जो 65 इंच का जो वेरिएंट है उसकी क्लैरिटी मुझे नहीं मिलेगी, एग्जैक्ट प्राइस क्या है मैं एग्जैक्ट प्राइस डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और आप इसे परचेस कर सकते हो। उसकी भी Buying links आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप परचेस कर सकते हो। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि क्या ये हमें टीवी लेनी चाहिए या नहीं, या फिर वीवो ने कुछ नया लाया है नहीं। तो यहाँ पे सीधा सीधा जवाब है भाई, कुछ खास नहीं है, कुछ नया नहीं है। ये सारी जो फीचर्स और स्पेसिफिकेशन है दूसरी टीवी से मिलते जुलते हैं, मुझे कहने की ज़रूरत नहीं। आप लोग समझदार हो और हमारे Happy Guide फैमिली मेंबर्स तो कुछ ज़्यादा ही एकदम समझदार है। कमेंट में तो भर भर के लिखोगे कि भाई ये टीवी किससे मिलती जुलती है। इसी के साथ ही साथ आपका क्या मानना है, सवाल जवाब सब कुछ लिखो कमेंट सेक्शन में। और मैं आपको मिलता हूं अगले वीडियो में बहुत ही धमाकेदार कंटेंट के साथ। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना भाई, आपके लिए एक्सक्लूसिव कंटेंट लाया हूं, बड़ी मेहनत लगी है, तो लाइव लाइक ज़रूर करना, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करो हमारे Happy Guide चैनल को, और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहे हो नहीं कर रहे हो वहाँ पे करो, सवाल जवाब के सिलसिले को वहाँ पे भी कंटिन्यू हम लोग कर सकते हैं। तो बस till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.